जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Exide इंडस्ट्री लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। कल इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई। उस मीटिंग में कंपनी ने इंटरिम dividend देने के साथ साथ क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे भी जारी किए हैं। तो इस वीडियो में सबसे पहले हम लोग dividend के ऊपर बात करेंगे कि dividend कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा, और उसके बाद फिर इसके जो क्वार्टर थ्री के नतीजे हैं उसके ऊपर चर्चा होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, Exide industries जो कंपनी है भारत की लार्जेस्ट battery manufacturing company है और ये जो सेक्टर की कंपनी है उसमें भी काफ़ी अग्रणी है। अगर इसका मार्केट कैप की बात करें तो मार्केट कैप है चौदह हज़ार सात सौ साठ करोड़ रुपया। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी काफ़ी बड़ी है। शेयर प्राइस एक सौ तिहत्तर रुपये तथा यह हाई लगा चुका है दो सौ इक्कीस रुपये का, अर्थात कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम अब तक यहाँ तक आया है। अब अगर इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की जो कल मीटिंग उसके बारे में बात करें तो यह मीटिंग कल यानी कि इकतीस जनवरी को हुई और इस मीटिंग में कंपनी ने इंटरिम dividend देने के साथ साथ क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे जारी किए हैं। देखिए, एक होता है इंटरिम dividend और एक होता है फाइनल dividend. जब कंपनी के जो एनुअल जनरल मीटिंग होता है तो दो एनुअल जनरल मीटिंग के बीच में जो dividend दिया जाता है उसे इंटरिम dividend कहते हैं, तथा जो एनुअल जनरल मीटिंग होता है जो सालाना स्तर पर होता है और उसमें जो dividend देने की बात कही जाती है उसे फाइनल dividend कहते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको इंटरिम dividend और फाइनल dividend समझ में आ गया होगा। अभी कंपनी इंटरिम dividend dividend देने जा रही है तो हम लोग उस dividend के ऊपर बात करते हैं। देखिए, कंपनी ने कहा है कि कंपनी दो रुपये प्रति शेयर dividend देने जा रही है, अर्थात एक शेयर पर आपको दो रुपये मिलेंगे। रिकॉर्ड डेट रखा गया आठ फरवरी, यानी कि अगर आपको इस कंपनी का dividend चाहिए तो आपका नाम आठ फरवरी तक इस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में आना चाहिए और dividend का पैसा जो है एक मार्च के पहले तक आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। अब बात करते हैं पास्ट के कुछ dividend की, इसकी जो गतिविधि रही है उसके ऊपर। साल में कंपनी दो बार dividend देती है, लेकिन जब से कोरोना आया है यानी कि दो हज़ार बीस से कंपनी साल में सिर्फ एक ही बार dividend दे रही है। पिछली बार कंपनी ने चार फरवरी दो हज़ार इक्कीस को dividend दिया था दो रुपये प्रति शेयर, यानी कि पिछले बार भी जब कंपनी ने पिछले साल dividend दिया था तब भी एक शेयर पर दो रुपये ही दिए थे और आज भी ये कंपनी एक शेयर पर दो रुपये ही देने जा रही है, अर्थात dividend में कुछ खास बढ़ोतरी कुछ बढ़ोतरी ही नहीं हुई है। अब हम लोग इसके क्वार्टर थ्री के नतीजे पर बात करते हैं। देखिए, यह जो चार्ट है क्वार्टर थ्री के जो आंकड़े हैं उसको बताने के लिए बनाया गया है। इसमें क्वार्टर थ्री के नतीजे लिखे गए हैं। यह पिछले क्वार्टर का जो नतीजा रहा उसको इसमें दर्शाया गया है और यह साल भर पहले का यानी कि पिछले ईयर के क्वार्टर थ्री के जो नतीजे थे उसको इस लाइन में दर्शाया गया है। क्वार्टर थ्री में कंपनी का रेवेन्यू बत्तीस सौ ग्यारह करोड़ का हुआ है, जबकि क्वार्टर टू में कंपनी का रेवेन्यू तैंतीस सौ करोड़ का हुआ था, अर्थात क्वार्टरली स्तर पर रेवेन्यू में कुछ गिरावट आया है। वहीं अगर साल भर पहले देखेंगे तो कंपनी का रेवेन्यू पच्चीस सौ इक्कीस करोड़ का था, यानी कि सालाना स्तर पर अभी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा ही है, मुनाफा में ही है कंपनी। अगर खर्चे की खर्चे की बात करें तो क्वार्टर थ्री में कंपनी को उनतीस सौ छत्तीस करोड़ रुपए का कंपनी ने खर्च किया है। वहीं क्वार्टर टू में कंपनी उनतीस सौ छियासी करोड़ रुपए का खर्च की थी। तो आप देखेंगे कि क्वार्टर टू में कंपनी को रेवेन्यू ज़्यादा प्राप्त हुआ था तो कंपनी ने खर्चा भी ज़्यादा किया था, लेकिन क्वार्टर थ्री में कंपनी को रेवेन्यू कम प्राप्त हुआ है तो खर्चा भी कंपनी ने कम ही किया है। वहीं अगर साल भर पहले की बात करें तो साल भर पहले कंपनी ने पच्चीस सौ करोड़ रुपये का खर्चा किया था। अब अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें, जिसे शुद्ध मुनाफा कहते हैं क्योंकि टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है, तो क्वार्टर थ्री में कंपनी को 204 करोड़ का मुनाफा हुआ है, वहीं क्वार्टर टू में कंपनी को दो सौ चौंतीस करोड़ का मुनाफा हुआ था। तो इसे मुनाफा नहीं कहेंगे, इसे लॉस कहेंगे, क्योंकि तीन महीना में ही कंपनी को सिर्फ तीस करोड़ का लॉस हुआ है। वहीं अगर साल भर पहले की बात करें तो साल भर पहले कंपनी का प्रॉफिट दो सौ इकतालीस करोड़ का था, यानी कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी का जो मुनाफा है उसमें कमी आया है, गिरावट आया है। अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें तो क्वार्टर थ्री में कंपनी का अर्निंग दो पॉइंट चार जीरो रुपया है। वहीं अगर क्वार्टर टू की बात करें तो क्वार्टर टू में कंपनी का अर्निंग पर शेयर दो पॉइंट सात पाँच रुपया था और साल भर पहले कंपनी का अर्निंग पर शेयर दो पॉइंट आठ चार रुपया था। ये अर्निंग पर शेयर शेयर पर कितना रुपया बढ़ा उसको बताता है। तो देखेंगे कि ओवरऑल हर चीज़ में गिरावट आया है तो अर्निंग पर शेयर में भी गिरावट आया है। लेकिन इसमें कुछ अच्छी बातें भी, कंपनी का असेट अब भी लायबिलिटी से अधिक है, यह एक पॉजिटिव साइन है। अगर रिजर्व की बात करें तो कंपनी के पास अभी इकहत्तर सौ बिरासी करोड़ रुपए का रिजर्व है और कर्जा देखेंगे तो कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है, लगभग दो सौ चौदह करोड़ के आसपास कर्ज है, जबकि कंपनी के पास इकहत्तर सौ बिरासी करोड़ रुपए का रिजर्व है, तो कंपनी जब चाहे अपने कर्जों को चुका सकती है। और अगर मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं तो जिस सेक्टर की कंपनी है उस सेक्टर का डिमांड आने वाले समय में बढ़ने वाला है, क्योंकि आजकल भारत में जितनी भी गाड़ियाँ आती हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल गाड़ियाँ आती हैं और उसमें बैटरी का प्रयोग होता है और यह भारत की लार्जेस्ट battery manufacturing company है, तो इसका डिमांड बढ़ने वाला है और इसका फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो हमसे पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।